नमस्ते दोस्तों, आपका मेरे YouTube channel daily five knowledge में फिर से एक बार स्वागत है। मैं शिवराज आपके लिए फिर से पांच छोटी सी जानकारी लेकर आई हूँ। पहला, दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि मनुष्य अपने मस्तिष्क में कितनी मेमोरी स्टोर करके रख सकते हैं? मानव मस्तिष्क अपनी स्मृति में उतनी ही जानकारी रखने की में सक्षम हो सकता है जितना कि पूरे इंटरनेट पर निहित है। यह एक नए शोध से पता चलता है। शोधकर्ताओं ने पाया कि एक शास्त्रीय कंप्यूटर के विपरीत जो ओ एस और वन एस के रूप में जानकारी को कोड करता है, एक मस्तिष्क कोशिका अपने बीट्स को कोड करने के लिए छब्बीस अलग-अलग तरीकों का उपयोग करती है। उन्होंने गणना की कि मस्तिष्क पेटानाइट वन एक पेटानाइट यानी दस लाख जी बी जानकारी संग्रहित कर सकता है। वैसे तो हम जानते हैं मानव मस्तिष्क एक मंद प्रकाश बल्ब को चलाने के लिए पर्याप्त शक्ति उत्पन्न कर सकता है। इसके विपरीत समान मेमोरी और प्रोसेसिंग पावर वाले कंप्यूटर को एक गीगावाट बिजली की आवश्यकता होगी, या मूल रूप से एक कंप्यूटर को चलाने के लिए एक संपूर्ण परमाणु ऊर्जा स्टेशन जो हमारे कंप्यूटर बीस वाट के साथ करता है। यह कैसे काम करता है? एक टीम ने ऊतक में सभी पूर्ण न्यूरॉन्स या मस्तिष्क कोशिकाओं की गिनती की जो कुछ साढ़े चार सौ थी। उस संख्या में से दो सौ सत्तासी में पूरा संरचनाएं थी जिनमें शोध करना शोधकर्ताएं रुचि रखते थे। उन्होंने पाया कि न्यूरॉन्स थोड़े सूजे हुए थे, मीहापेन गुब्बारे की तरह दिखते थे जिनमें लंबे टेंड्रिन्स होते हैं जिन्हें अक्षतंतु कहा जाता है, और डेंड्राइट कोशिका शरीर से बाहर निकलते हैं। अक्षतंतु मस्तिष्क आउटपुट वायर के रूप में कार्य करते हैं। न्यूरोट्रांसमीटर नामक अणुओं की एक झड़ी भेजते हैं, जबकि डेंड्राइट्स पर छोटे स्पाइन अक्षतंतु द्वारा एक संकीर्ण अंतराल में भेजे गए रासायनिक संदेश प्राप्त करते हैं जिसे सिनेप्स कहा जाता है। दूसरा, दोस्तों, क्या आपने कभी दिन के एक निर्दिष्ट समय में ऐसा महसूस किया कि आपको बहुत नींद आ रही है या फिर आप एकदम से अधिक सतर्क महसूस करते हैं? यह हमारे शरीर का एक पैटर्न है। यह पैटर्न दो शरीर प्रणालियों का परिणाम है, नींद या जागो, होमोस्टेसिस और आपकी स्कैडियन लय या आंतरिक बॉडी क्लॉक। ये सिस्टम किसी भी समय आपके स्लीप ड्राइव या आपके शरीर की नींद की आवश्यकता को निर्धारित करते हैं। होमियोस्टेसिस एक जीव या समूह के विभिन्न तत्वों के बीच संतुलन की स्थिति का वर्णन करता है।
स्लीप या वेक होम्योस्टेसिस हमारी नींद की आवश्यकता को संतुलित करता है, जिसे स्लीप ड्राइव या स्लीप प्रेशर कहा जाता है, जो हमारी जागने की आवश्यकता के साथ है। जब हम लंबे समय तक जागते रहते हैं तो हमारा स्लीप ड्राइव बताता है कि सोने का समय हो गया। जैसे ही हम सोते हैं हम होम्योस्टेसिस प्राप्त करते हैं और हमारी नींद की ड्राइव कम हो जाती है। अंत में हमारी सतर्कता की आवश्यकता बढ़ती है और हमें यह बताती है कि जागने का समय हो गया है। हमारी स्कैडियन लय एक होम्योस्टेसिस का अनुमान लगाती है। सूर्य के प्रकाश जैसे पर्यावरणीय संकेत के समन्वय में हमारे स्कैडियन लय के कारण हमारा सतर्कता स्तर प्रत्येक चौबीस घंटे की अवधि में गिरावट और वृद्धि होती है, जो दिन के दौरान हमारे द्वारा अनुभव की जाने वाली नींद और जागने की मात्रा को प्रभावित करती है। तीसरा, दोस्तों, दुनिया भर में हर जगह रोड का रंग ज़्यादातर काला होता है। आप कहेंगे कि इसमें नई बात क्या है, हर जगह तो काला ही होता है, मगर ऐसा नहीं है। आपको जानकर हैरानी होगी कि दुनिया में एक ऐसा भी देश है जहां रोड का रंग काला के बजाय नीला है। अब आप सोचेंगे कि क्यों? QATAR, जहां के रोड का रंग नीला है, नीला ही नहीं बल्कि एक मिलीमीटर मोटी नीली कोटिंग है। यह एक पायलट प्रोजेक्ट है। यह रंग सड़क को आकर्षक दिखाने के लिए नहीं किया गया है, बल्कि इसके पीछे एक अहम वजह भी है। बढ़ती गर्मी को लेकर सरकार ने यह फैसला किया है। इस नीले रंग के जरिए सड़क के तापमान को कम करने की कोशिश की गई है और इसका काफ़ी फायदा भी मिल रहा है। ऐसा माना जाता है कि किसी भी सड़क पर इस विशेष प्रकार की लेप लगाने से वहां के तापमान में पचास प्रतिशत तक का अंतर आ जाता है, जिसमें तापमान बीस से पच्चीस डिग्री तक भी हो सकता है। ऐसा ग्लोबल वार्मिंग और बढ़ते तापमान को नियंत्रण करने के लिए किया जा रहा है। चौथा, दोस्तों, अलास्का के एक गांव बैरो में सड़सठ दिनों तक सूरज की रोशनी नहीं पड़ती है। अलास्का के सबसे उत्तरी शहर बैरो के निवासी सर्दियों में आने वाले सड़सठ दिनों तक सूरज नहीं देख पाते हैं, लेकिन वे पूरी गर्मियों में आधी रात के समय सूरज का आनंद लेते हैं। अस्सी दिनों से अधिक की निर्बाध दिन की रोशनी एंकोरेज गर्मियों में बैरो की तुलना में अधिक है। मामूली मात्रा में दिन के उजाले का आनंद लेता है, लेकिन यह अभी भी वर्ष के सबसे लंबे दिन ग्रीष्मकालीन संक्रांति पर सूर्योदय और सूर्यास्त के बीच एक अच्छा उन्नीस घंटे हैं। आर्कटिक सर्कल सही मध्यरात्रि सूर्य की सीमा है। इस रेखा के दक्षिण में सूर्य पूरे वर्ष उगता है और अस्त होता है।
पांचवा, दोस्तों आपको जानकर खुशी होगी कि भारतीय पासपोर्ट दो हज़ार इक्कीस के लिए दुनिया की सबसे और कम से कम शक्तिशाली पासपोर्ट बन गया है। भारतीय पासपोर्ट मजबूत पिछले पाँच वर्षों में दस रैंक उछला। अधिक से अधिक देशों द्वारा भारतीयों को वीज़ा मुक्त मुफ्त प्रवेश और आगमन पर वीज़ा की पेशकश के साथ भारतीय पासपोर्ट वैश्विक सूचकांक पर लगातार मजबूत हो रहा है। दो हज़ार उन्नीस पासपोर्ट इंडेक्स के अनुसार भारतीय पासपोर्ट पिछले पाँच वर्षों में लगातार मजबूत हुआ है, जो दो हज़ार पंद्रह में सतहत्तरवें स्थान से दो हज़ार उन्नीस में सड़सठवें स्थान पर पहुंच गया है। इसके अलावा यहाँ वह है जो ध्यान देने योग्य है। पच्चीस देश अब भारतीय पासपोर्ट धारकों को वीज़ा मुफ्त प्रवेश की अनुमति देते हैं, जबकि उनचालीस और देश आगमन पर वीज़ा प्रदान करते हैं। उद्योग के विशेषज्ञों ने उल्लेख किया है कि अधिक से अधिक देश अब भारतीय पर्यटकों के लिए खुल रहे हैं। उनकी खर्च करने की शक्ति और घर लौटने की उनकी क्षमता को पहचानते हुए उन्हें किसी भी संदेह से मुक्त कर रहे हैं। तो दोस्तों, आज की दी हुई जानकारी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स पर ज़रूर बताइए और मेरे इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you.